वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल विक्टरी क्लासिज आज हम सीखेंगे स्केर को सौलव करने की ट्रिक सबसे पहले हम इसको सौलव करने के लिए एक एकजामपल लेते हैं जैसे हमने लिया 33 इसका स्केर सौलव करना है तो पहले हम क्या करेंगे 3 को 3 के साथ multiply और इसको 2 के साथ multiply तो जब हमने इसको multiply किया तो हमारा आ रहा है 80 ऐसे अब हमने 33 है जो इसमें से अलगले digit को हमने क्या करना है square जैसे हमने 3 का square किया तो कितना रहा है 0,9 फिर 3 का square किया तो 0,9 अब हमने जो पहले multiply किया था वो अब इसमें एक छोड़ के हमने add कर दिया तो हमारा आ रहा है 1089 ऐसी अब हमने एक और example लिए जैसे हमने लिया 42 42 अब हमने क्या किया 4 को 2 के साथ फिर इसके साथ 2 के साथ तो कितना रहा है 16 तो इसको अब हमने क्या किया 4 का स्केर किया तो कितना रहा है 16 2 का स्केर किया तो 04 अब हमने एक छोड़ के इसमें 16 add कर दिया तो हमारा आ रहा है 1764 ऐसे ही अब हमने जब 3 डिजिट का स्केर स्वालब करना है तो क्या करेंगे इसमें हम जैसे हमारे पास है 112, अब इसमें हम क्या कर देंगे, 12 को add कर देंगे, और 12 को subtract कर देंगे, जो हमने 12 लिया है, इसका हम square करके एक side पे लिख लेंगे, और जो हमने 12 add किया है, उसको लिख लेंगे, और जो इसमें subtract किया है, इसको लिख लेंगे, इन दोनों को आपस में multiply कर देंगे, बट जो हमारी दो जीरोज हैं जैसे हंड्ड重要 है उसको हमने कट करने है, तो कट करने के लिए नीची हम इसको हंडड के साथ डिवाइड कर देंगे, ठीक है, अब हमारे पास ए आगया 124 और 144 बट हमारे पास हमने दो जीरोज ले थी, इसलिए हम जो 1 है उसको 124 के साथ add कर देंगे और जो 44 है इसको ऐसे लिख देंगे 125 44 यह इसका क्या हो जाएगा square ऐसे ही अब हमने एक और example लिजासे हमने लिया 243 अब इसमें हमने 3 को add कर दिया और 3 को subtract कर दिया 3 का square 09 और इसमें 3 को जब हमने add किया तो कितना आ रहे 243 subtract किया 240 अब हमने एक 0 को cut करने तो इसको 10 के साथ क्या कर दिया हमने divide जब हमने 10 के साथ divide किया तो हमारा 0 के साथ 0 cancel तो इसको multiply किया तो हमारा आ रहे 5904 और उदर हमारा 09 0 हमारा क्यारी चला गया तो हमारा अंसर आ गया 59049 So we have taken this initiative to provide you videos related to mathematics if you like our channel please share and subscribe it we will come with another videos related to mathematics and other subjects also which will be helpful in your government exams like the Sildar exam which is upcoming exam of Punjab so stay connected thank you so much stay healthy and stay safe